हेलो दोस्तों दोस्तों मैं अभी अभी kabzaa movie को देख कर आया। एंड यार मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था इस फिल्म के लिए। एंड इसके लिए मैंने ज़िगाटो, सजैम एंड मिसेज चैटर्जी ये सारी फिल्मों को स्किप किया। एंड मैं बहुत बहुत ज़्यादा बहुत बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था यार इसके लिए। एंड यार इस फिल्म की जो सिनेमेटोग्राफी है, साउंड डिजाइनिंग है, म्यूजिक है, bgm है एंड जो एक्शन है, परफॉर्मेंसेज हैं वो बहुत अच्छी है। लेकिन यार कहानी के मामले में यार ये फिल्म डिसअपॉइंट करती है यार, टू बी ऑनेस्ट यार डिसअपॉइंटमेंट है, ये फिल्म नहीं है, डिसअपॉइंटमेंट है। यहाँ पे किसी भी तरह का कोई फील नहीं है, कोई फन नहीं है, कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कोई थ्रिल नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, कोई इंटेंसिटी नहीं है, कोई सस्पेंस नहीं है एंड स्वैग नहीं है यहाँ पे, कोई किसी भी तरह का कोई स्वैग नहीं है। मतलब फिल्म का जो हीरो है उसमें एक स्वैग होना चाहिए, मतलब लोगों के बीच में वो छा जाए, वो वाली बात नहीं है हीरो में। एंड हीरो का नाम ही अच्छा नहीं है यार, अर्केश्वर, अर्का नाम है हीरो का, मतलब नाम देना कोई ऐसा तो रॉकी भाई टाइप कोई कोई ऐसा नाम दो जिस नाम में ही स्वैग हो, कोई बात हो। यार फिल्म में वो वाला फील नहीं मुझे लगा। एंड कहानी यार उतनी अच्छी नहीं है, जैसा कि मैंने कहा कहानी में वो वाले मोमेंट ही नहीं है, ताली मार सीटी मार वाले मोमेंट ही नहीं है कहानी में। एंड यहाँ पर कैरेक्टर्स को उतना अच्छे से डेवलप नहीं किया गया। मतलब फिल्म का जो लीड हीरो है अर्का, अर्केश्वर, उसे मुरली शर्मा का जो कैरेक्टर था वीर बहादुर, मधुमती, इन कैरेक्टर को और कुछ किच्चा सुदीप के कैरेक्टर को, भार्गव बख्शी को यार थोड़ा बहुत इस्टेब्लिश डेवलप किया गया है, मतलब थोड़ा बहुत नहीं, ठीक ठाक डेवलप किया गया है। लेकिन और जो दूसरे कैरेक्टर यहाँ पर थे, जैसे भंगीरा था, वो एक एक कैरेक्टर था, खालिद था, एंड जो बाली था, मलिक था, ये ये कैरेक्टर थे यार, यहाँ पे इन्हें इस्टेब्लिश नहीं किया गया उतनी अच्छे से। मैं इन कैरेक्टर्स में इन्वेस्ट ही नहीं हो पाया बिल्कुल भी। ये स्क्रीन पर आए, आके चले गए एंड मुझे समझ नहीं आया कि ये क्या थे, क्यों थे। बस इतना पता था कि ये लोग अपने अपने एरिया के दादा थे, डॉन थे, एंड जिनका सामना वो अर्का करता है, ये चीज़ें थी यहाँ। एंड यार इस टू बी ऑनेस्ट इस फिल्म में वो वाला फील नहीं है, वो वाली डेप्थ नहीं है। एंड जैसा कि मैंने कहा फर्स्ट हाफ में फिल्म इस्टेब्लिश ही हो पाती है, बिल्डअप ही हो पाती है, कहानी फर्स्ट हाफ में उतनी खास नहीं थी, जो कुछ भी था बस सेकेंड हाफ में ही था। और यार जैसा कि मैंने कहा वो वाले मोमेंट नहीं है यहाँ पे जब आपको फिल्म देखने में मज़ा आए, किसी भी तरह की कोई एक्साइटमेंट हो, कोई इंटेंसिटी हो, थ्रिल हो, वो चीज़ें नहीं है। एंड ताली मारने का मन नहीं करता मेरा। मैं ऐसे बैठा बैठा देख रहा था एंड यार एक टाइम के बाद मैं ये सोच रहा था कि फिल्म कब ख़त्म होगी। लगभग फिल्म आधे घंटे की रह गई होगी, आधे घंटे या चालीस मिनट की रह गई होगी। मैं ये सोच रहा था भाई ये ख़त्म क्यों नहीं हो रही, कब ख़त्म होगी, वो वाले मोमेंट थे यार। एंड यहाँ पे यार मज़ा नहीं आया, फिल्म में डेप्थ की कमी है। एंड वो वाली एक चीज़ जो चीज़ होती है कि फिल्म आपको अपने साथ पूरी तरह से हुक एंड बुक करके रखे, आपको वक्त का पता ना चले, वो चीज़ यहाँ पे नहीं है। एंड यार मैं के जी एफ टू फिर यार मतलब वो एक चीज़ होती ना कि फिल्म को, इस फिल्म का जो ट्रेलर था वो के जी एफ की याद दिला रहा था। तो यार मैंने सोचा कि हो सकता है कि के जी एफ के लेवल की यहाँ पे चीज़ें हो, मोमेंट हो, एक्साइटमेंट हो, कोई स्वैग हो कैरेक्टर में, हीरो में, नहीं था यार। एंड मैं इसे बस यार झेल रहा था, मैं एक तरीके से ये कहूँ कि मैं इसे झेल रहा था, बर्दाश्त कर रहा था, मुझे मज़ा नहीं आ रहा था बिल्कुल भी। एंड ऊपर से यार पूरा मूवी हॉल खाली था, तो ये चीज़ें थी यार यहाँ पे यार। एंड फिल्म का जो गाने हैं, फिल्म का जो पहला गाना था जो I guess Sanskrit में था, मतलब संस्कृत में नहीं, वो उसके जो लिरिक थे वो कुछ ऐसे ही थे, hindi में लिरिक नहीं थे। तो यार वो गाना अच्छा था, उसका bgm बहुत अच्छा था, कोरियोग्राफी अच्छी थी, लेकिन इसके जो और गाने हैं वो यार उतने अच्छे नहीं हैं। एंड लास्ट वाला जो गाना है फिल्म का जो सबसे अंत में आता है, ऑफकोर्स जहाँ नाच गाना होता है, वहाँ पे उस गाने में जो शॉट था एक, जब वो नाचते नाचते अरका गोलियाँ चलाता है, पीछे के लोग भागने लगते हैं, डरने लगते हैं, वो मोमेंट मुझे अच्छा लगा। एंड वो एक जो शॉट था जब वो नवाब शाह से मिलता है, वहाँ पे मज़ा आता है, नवाब शाह के लोग उसे उठा ले जाते हैं। एंड कोई शेर वाली एक बात थी कि शेर मैं ही हूँ, फिर तो क्या नाम है, वो कुर्सी पे बैठता है, शेर वाली एक बात करता है, आप खुद ही देखना। तो ये वाले मोमेंट कुछ अच्छे थे, लेकिन याद रह जाएं वो वाले मोमेंट नहीं थे जिसे आप एटीट्यूड स्टेटस के तौर पर अपने फ़ोन की व्हाट्सएप पे लगाओ, फेसबुक वॉल पे डालो, Instagram पे डालो, वो वाले मोमेंट यहाँ पे मुझे नहीं लगे। ये चीज़ें हैं हैं यहाँ पे। एंड डायलॉग, डायलॉग में भी वो वाली बात नहीं है, एटीट्यूड स्टेटस वाली बात इस पूरी फिल्म में कहीं पे भी नहीं है, किसी भी तरह का यहाँ पे कोई स्वैग नहीं है उतना तगड़ा जो मैंने सोचा था। तो ये यार उम्मीदों के परे, मतलब उम्मीदों पे यार खरी नहीं उतर पाती, वो मज़ा नहीं आता है इसे देखने में। एंड यार इसके अलावा फिल्म का जो एक्शन है वो ज़बरदस्त है। एंड फिल्म की जो सिनेमेटोग्राफी वो टॉप क्लास है। फिल्म को ये एक चीज़ और है मुझे याद आ रही है, फिल्म को काफ़ी बड़े स्केल पे तैयार किया गया है, शूट किया गया है। एंड यार ये फिल्म बहुत ज़्यादा डार्क है, बहुत ज़्यादा डार्क है, मतलब पूरी फिल्म अंधेरे में है, कुछ ही शॉट्स हैं जो दिन के उजाले में दिखाई पड़ते हैं, पूरी तरह से अंधेरे में है। एंड यार कुछ कुछ ऐसे शॉट थे जब चीज़ें चेहरे क्लियर दिखाई नहीं पड़ते, इतना ज़्यादा अंधेरा है इस फिल्म में। आने वाले टाइम में जब आप इसे टीवी पे देखेंगे तो अगर आपके कमरे में रोशनी आ रही है, बाहर की रोशनी है या लाइट जल रही है, तो भाई आपको ये टीवी पे दिखाई नहीं पड़ेगी, इतना अंधेरा है यहाँ पे। यही चीज़ें हैं। एंड यार टू बी ऑनेस्ट इसका जो ट्रीटमेंट था उसमें वो वाली बात नहीं थी, मतलब मैंने कहा कि फिल्म आपको हुक एंड बुक नहीं कर पाती, अपनी दुनिया में पूरी तरह से लेके नहीं जा पाती। एंड उतना डेवलप नहीं किया गया, इस दुनिया को एक्सप्लोर नहीं किया गया। एंड यार कहानी, एक चीज़ पहले मैं बता दूं कि इसमें जो ट्विस्ट एंड टर्न है जो लास्ट में रिवील होते हैं, उसमें से एक कैरेक्टर था जो मुझे यार गुरु पांड्यन की याद दिला रहा था के जी एफ फिल्म के। के जी एफ टू में जब गुरु पांड्यन की जो असलियत रिवील हुई थी, एक कैरेक्टर मुझे उसकी याद दिला रहा था। एंड फिल्म की जो कहानी है वो कुछ यूँ है कि एक air force officer, air force pilot, यार वो उसके सामने अच्छा खासा करियर था, लेकिन परिस्थितियाँ बिगड़ती हैं, उसकी किस्मत उसे अंडरवर्ल्ड की ओर लेके जाती है एंड वो अंडरवर्ल्ड का बादशाह बन जाता है आगे चल के। लेकिन यहाँ पे जो चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगी वो ये थी कि वो किसी को भी मार देता है, मतलब किसी को भी वो टपका देता है यूं ही, बिना पलक झपकाए, बिना किसी उसके बिना किसी शिकन के, कोई भी किसी को भी टपका देता है यहाँ पे। एंड यार कैरेक्टर में वो वाली बात मुझे नहीं लगी, मतलब आप कैरेक्टर को इतना तो डेवलप करो कि वो किसी को भी टपका दे तो लगे कि हाँ इस कैरेक्टर में वो वाली बात है, इसने ऐसे काम किए हैं कि ये टपका सकता है। तो ये है। एंड यहाँ पे जो पूरी की पूरी जो पॉलिटिक्स है वो सिर्फ एक गद्दी को है, एक कब एक एरिया है, इलाका है, जिस पे जिसके पीछे सब लोग सब लोग पड़े हुए हैं कि उस इलाके पे उन्हें कब्जा करना है। एंड बस यही है अंडरवर्ल्ड, जैसे कि फिल्म का टाइटल underworld ka kabzaa, बस वही गुंडई है, पॉलिटिक्स है, एंड वही चीज़ें हैं। एंड यार इस फिल्म का जो एक्शन मैंने कहा वो बहुत अच्छा है, बहुत तगड़ा है, काफ़ी अच्छा है। लेकिन फिल्म के क्लाइमैक्स में यार कुछ भी नहीं था, थोड़ा इमोशनल एंगल था, जब चीज़ें थोड़ी उस तरह की होती हैं इमोशनल टाइप, लेकिन यार फिल्म के अंत में किसी भी तरह का कोई तगड़ा एक्शन सीक्वेंस नहीं था। क्लाइमैक्स लगभग यार ठंडा ही था पूरी तरह से, थोड़ी इमोशनल फुल चीज़ें होती हैं, इमोशन इमोशन फुल चीज़ें होती हैं, लेकिन क्लाइमैक्स में वो वाली बात नहीं थी, मतलब किसी भी तरह का कोई एक्शन नहीं था। तोप तोप उसके महल के बाहर तैयार होती हैं, खड़ी होती हैं, लगी होती हैं, एंड फायर होता है, एंड फिल्म ख़त्म हो जाती है, एंड kabzaa टू आएगी। ये चीज़ें हैं हैं यहाँ पे यार। तो मुझे मज़ा नहीं आया, मेरी एक्साइट एक्साइटमेंट पे फिल्म खरी नहीं उतरी, मुझे सेटिस्फाई नहीं कर पाई। सो मैं इसे सिर्फ थ्री स्टार ही दे पाऊँगा, मुझे अच्छी नहीं लगी। एंड एक्टिंग Kiccha Sudeep ना के बराबर दिखाई पड़ते हैं, डॉक्टर शिवा राजकुमार सिर्फ अंत में दिखाई पड़ते हैं, एंड उपेंद्र, मुरली शर्मा एंड श्रेया शरण, इन लोगों का काम अच्छा है, लेकिन फिल्म की डबिंग में थोड़े इशू मुझे लगे। जैसे मुरली शर्मा का जो डबिंग थी वो यार ऐसे लग रहा था स्टूडियो वाला फील करवा रही थी फिल्म में, वो वाली बात नहीं लग रही थी, ऐसा लग रहा था कि स्टूडियो में कोई खड़े होकर डायलॉग बोल रहा है, वो वाली फील नहीं आती। एंड ऐसा ही नवाब शाह के कैरेक्टर के साथ भी हुआ था, तो डबिंग पे थोड़ा ध्यान रखना चाहिए था। एंड यार ये फिल्म मुझे अच्छी नहीं लगी, मुझे मज़ा नहीं आया, एंड किसी भी तरह की मुझे एक्साइटमेंट नहीं है पार्ट टू के लिए। तो बस यही, अगर आपने फिल्म देख ली है तो लिख के बताना आप लोगों को ये कैसी लगी, एंड अपना like share and subscribe सब लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। This is NiteshAnand signing off. And एक एडवाइस मैंने कहूँगा कि भाई देखने जाओ, इस फिल्म के गाने में वो वाली बात ही नहीं है। बाकी आपकी मर्जी, आपका पैसा। Thank you. And यार एक बात और, फिल्म की शुरुआत में जब पता चलता है कि देश आज़ाद हो गया है तो वहाँ पे गूज़बम्प्स आते हैं। एंड फिल्म का जो bgm है, फिल्म देखते टाइम बहुत अच्छा लगता है, लेकिन फिल्म ख़त्म हो जाने के बाद आपको याद रह जाए वो वाली बात यहाँ पे नहीं है। तो रवि बसरूर साहब का म्यूजिक अच्छा था, लेकिन के जी एफ की जैसा नहीं था, मतलब के जी एफ का bgm लोगों को याद है, उनकी फ़ोन की रिंगटोन है, तो यहाँ पे वो वाली बात फ़िलहाल नहीं है। Thank you.